देश की सबसे फ़ेमस ऑटो कंपनी की बात करें तो आपके मन में मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड का ही नाम आएगा, जिसने हमेशा ही किफायती रेंज में बढ़िया कारें पेश की हैं। और अब नए साल की शुरुआत में भी कंपनी ऐसे ही एक कार को पेश करने की तैयारी में है। हाँ जी, बहुत जल्द सबसे छोटी और मारुति ऑल्टो से भी सस्ती कार आपके सामने होगी। टाटा नैनो और ह्युंडई इयॉन जैसी इकोनॉमिक फ्रेंडली और फ्यूल एफिशिएंट गाड़ी को मात देने के लिए आ रही है मारुति CERVO, जिसकी लॉन्च की प्रोसेस लगभग खत्म होने की कगार पर है। और हम हाजिर हैं गाड़ी से जुड़ी सभी तकनीकी डिटेल्स के साथ। तो अंत तक जुड़े रहें और ऐसे ही दमदार ऑटो न्यूज़ से अपना दिन बनाने के लिए इस प्यारे चैनल N Hindi को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल के आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा ताकि एक भी वीडियो मिस ना हो। बात करें ऑल्टो 800 से भी सस्ती रेंज वाली मारुति की नई चमक CERVO की तो ये ऑल्टो के बाद भारत की पहली बजट कार मानी जाएगी। जी हाँ, CERVO के ज़रिए कंपनी अपनी ऑल्टो लवर्स का दिल जीतना चाहती है, साथ ही मार्केट में भरपाई भी। फ़िलहाल ये जापान की सड़कों पर दौड़ती हुई नज़र आएगी, पर कुछ छोटे मोटे बदलाव करके बहुत जल्द भारतीय बाज़ार में भी दिखने लगेगा। बात करें फीचर्स में कटौती की तो ये डिसीज़न कार को सस्ती बनाने के लिए लिया गया है। CERVO हैचबैक क्लास से बिलोंग करती है और चार से पाँच लोगों के बैठने की क्षमता के साथ आती है। रही बात इंजन की तो छोटी मॉडल में छोटा इंजन ही मिलेगा। 0.7 लीटर वाली 660 सीसी की पेट्रोल इंजन से लेस होगी CERVO, जो इंजन 60 bhp की पावर और 30 किलोमीटर पर लीटर तक की मैसिव माइलेज देने में सक्षम है। कम से कम कंपनी की तरफ़ से तो यही दावा किया जा रहा है। इसके अलावा CERVO VVT यानी एडवांस्ड वेरिएबल वैल्यू टाइमिंग तकनीक के साथ आएगी, जो बेहतर माइलेज देने में सक्षम है। बात करें कार के बाकी यूएसपी की तो कोई भी न्यूक्लियर फैमिली इसमें आराम से समा सकती है, बैठने के लिए भी और सामान कैरी करने के लिए भी। साथ ही डिज़ाइन के मामले में ये ऑल्टो जैसी नहीं, बल्कि मॉडर्न और अप टू डेट होने वाली है, ताकि नए जनरेशन के नज़रों में आई कैचिंग लगे CERVO. आपको ये शाइनी मेटेलिक कलर में दिखेगी, साथ ही सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो किया जाएगा। रही बात कीमत की तो उम्मीद है वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड से लेकर थ्री लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के बीच CERVO के सभी वेरिएंट आ जाएगी। उम्मीद है इतनी किफायती रेंज में बढ़िया गाड़ी आपको एक और नहीं मिलेगा। सस्ती कारों की डिमांड के चलते मारुति से जल्द से जल्द लॉन्च करना चाहती हैं, पर क्या है कि 2022 के आगे इसका लॉन्च होना मुश्किल होगा। आपको CERVO कैसी लगी हमें कमेंट में बताएँ। ऑल्टो 800 के रिप्लेसमेंट के तौर पर क्या CERVO कमाल कर पाएगी? इससे जुड़े अपने ओपिनियंस भी शेयर करें। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना है ये तो आपको पता ही होगा।